आज जैपुर में दोपर में एक गंभीर वारदात घटित हुई श्री राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुकदेव गोगा मेडी की हत्या कर दी गई हत्यारे बादचित करने के बहाने से उनके घर में दाखिल हुए और शुरू में बादचित भी किया और फिर उन पे गोलियां चलानी शुरू कर दी इस गोली कांड में श्री गोगा मेडी को वो उनके एक अंगरक्षक को गोली लगी साथ ही जो आरूपी एक आया था इन हत्यारों के साथ ही उसको भी गोली लगी गटना के पश्चात ये लोग मौके से फरार हो गए दोनों हत्यारे और जो आरूपी साथ आया था उसकी वो श्री गोगा मेडी की मृत्यू हो गई हमारे पुलिस कमिशनर जैपूर श्री बीजू जार्ज वो उनके समस्त अधिकारी और ऑफिसर्स लगे हुए हैं सम्भावित जो ठिकाने हैं बदमाशों के वहां दविश दी जा रही है। पडोसी जिलो में और विकानेर संभाग में भी इस संभावित जो बदमाशों के कॉंटेक्ट्स हैं उन पे भी दविश दी जा रही है और हर्याना डीजी साहब से भी हमने बात चित कर उनका भी सहयोग मांगा है रोहित गोदारा गैंग ने जिम्मेदारी ली है ये अरेस्ट हम जल्दी से जल्दी सुनिश्चित करेंगे निश्चित रूप से ये गंभीर घटना है और पूरी गंभीरता से इसको लेते हुए हमारी टीमे लगी हुई है शिग्र हत्यारों को पकड़ा जाएगा और कठोर विदिक कारवाई उनके खिलाफ की जाएगी मैं अपील करना चाहूंगा सभी से कि वो धैरे बनाए रखें और शांती बनाए रखें निश्चित रूप से हमें सफलता मिलेगी झाल